बच्चो पचले अध्याओं में हमने जाना कि उद्योग, वैपार, विवसाय, कृशी ये सब अर्थ विवस्था के एक ऐसे अंग है, जिने हम कह सकते हैं कि ये वास्तों में आर्थिक क्रियाओं के आधार है, अर्थ विवस्था के आधार है, कुल मिलाकर हम ये कह सकते हैं कि जितनी भी आर्थिक क्रियाओं या धन संबंदिक क्रियाओं हम संपन्न करते हैं, वो स सब्सक्राइब व्यवसाय क्रिशी उद्योग के अंतरगती संपन्न की जाती हैं अगर हम बात करें आधार भूत संरचना की तो हम यह कह सकते हैं कि वास्तों में यही सभी तत्व चाहें हम उद्योग के हैं व्यवसाय के क्रिशी कारे कहें यही कहीं न कहीं पूरी की पूरी आर्थिक प्रक्रिया की आधार भूत संरचना हैं तो आज हम जानेंगे कि क्या है आधारिक संरचना और इसके अंतरगत हम देखेंगे उर्जा और स्वास्त का इन पर क्या प्रभाव पड़ता है तो आए देखते हैं आध आधारिक संरचना क्या है आधारिक संरचना अगर हम सीधे सीधे शब्दों में कहें तो किसी भी देश के आर्थिक विकास का आधार है किसी भी देश के आर्थिक विकास के लिए जो सहयोगी तत्व होते हैं वो जो कारे करते हैं उनको हम आधारिक संरचना के अंतरगत शामिल कर लेते हैं अगर एक पारिभाशिक रूप में हम आधारिक सनरचना को जानना चाहें तो हम यह क्या सकते हैं कि एक ऐसी सनरचना जिसके द्वारा क्रिशी उद्योग व्यापार वानिज्य और यह सभी मुख्योद पादन छेत्र के कई प्रकार की सेवाओं और कारियों को शाम कारिक सनरचनाओं में कौन-कौन से कारे कौन-कौन से तत्व आते हैं और इनका किस प्रकार प्रभाव प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से आर्थिक्रियाओं पर पढ़ता है तो यहां पर हम इनको दो भागों में बाट कर देखते हैं एक तो कुछ ऐसी सनरचना है जिनका प्रत्यक्ष प्रभाव पढ़ता है वस्तू और सेवाओं के उत्पादन पर जिसे हम कह सकते हैं परिवहन, संचार और इस तरह की अन्य सुविधाएं दूसरा जिनका प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष प्रभाव सामाजिक छेतरों पर पड़ता है जिसके अंतरगत हम शामिल करते हैं सिक्षा, स्वास्थ और इस तरह की कई सेवाओं की तो कुल मिलाकर चाहे वो सड़क बनाने से संबंदित हो, बांध बनाने से संबंदित हो, सिक्षा के छेतरे में किसी कारे से संबंदित हो, परिवान से संबंदित हो, ये सारे जो कारे आते हैं किये जाते हैं ये आधारिक संरचनाओं के अंतरगत आते हैं वास्तों में जब हम आधारिक संरचनाओं की बात करते हैं तो हम यह देखते हैं कि कहीं न कहीं इसका सीधा सीधा संबन पुंजीगत संरचनाओं से भी होता है कहीं न कहीं यह आर्थिक विकास की बात करते हैं या आर्थिक क्रियाओं से सब्बध होते हैं फिर भी हम एक नज़ डाले तो हम देखते हैं कि आधारिक संरेचना और पुंजी गत संरेचना अपने आप में विंद भिंदनые हैं बात अगर हम करते हैं आधारिक संरेचना की तो यहां होती है जो वास्तों में आर्थिक क्रियाओं के अंतरगत आती है और उसका मुख कारे ही आर्थिक च्छेत्र का विकास करना होता है जैसे यहां पर हम देखते हैं कि उद्योग वाणिज व्यपार से संबंधित जो क्रियाएं होती है चाहे उद्योगों के लिए परिभाइन व पूंजी गत संरचना में मशीने जो आती है बड़े करण जो आते हैं बड़े परिभान के जो साधन जो आते हैं इसके अंतरगत हम शामिल करते हैं वास्तों में पूंजी गत संरचनाओं के अंतरगत उन सभी वस्तों को शामिल किया जाता है जो आधार भूत संरचनाओं के निर्माण का अधार बनते हैं तो कहीं न कहीं ये अपने आप में दोनों एक अलग-अलग अधार नाय हैं इसे तरह से अगर हम आधारिक सनरचना के प्रकार को देखें तो इसके प्रकार को हम यहाँ पर दो भागों में बाट कर हम इसके अर्थ को जानते हैं अगर हम देखें कि वास्ताव में आर्थिक आधारिक सनरचना क्या है तो इसके अंतरगत हम देखते हैं कि इसमें उन सभी तक्तों को शामिल किया जाता है जो आर्थिक विकास में सहायक है जैसे कि अभी तक हम देखते आ रहे हैं चाहे वो उर्जा से संबंदित हो, स्वासत से संबंदित हो, या अन्य किसी उद्योग वेपारिय वेफसाय के सहायक क्रियाओं के रूप में कारे करता हो। लेकिन दूसरा जब हम बात करते हैं समाजिक सनरचना की तो इसमें उन सभी तत्तों को शामिल कर लिया जाता है जो समाज के विकास के लिए आवश्यक होती हैं। जैसे हमने पहले भी देखा सिक्षा की जो चेतर में किये जा रहे हैं जो कारे हैं परिभान के चेतर में स्वास्त के चेतर में जो किये जा रहे हैं कारे हैं समाजिक सुधार के चेतर में जो किये जा रहे हैं कारे हैं ये सब के सब कारे समाजिक सनरचना के अंतरगत आते हैं। तो ये तो थी आधारिक संरचना और समाजिक संरचना के अर्थ की बात अगर हम इसमें अंतर डूढने के कोशिस करें तो कुछ अंतर भी हमको दिखाई देते हैं आये देखते हैं कि आधारिक संरचना और समाजिक संरचना में क्या अंतर हैं आर्थिक एवं सामाजिक आधारिक संरचना में अंतर पहला आर्थिक आधारिक संरचना में तत्व प्रत्यक शुरूप से सहायक होते हैं जबकि सामाजिक आधारिक संरचना में अप्रत्यक शुरूप से आर्थिक आधारिक संरचना में उत्पादक्ता में व्रद्धी होती है पल्सवरूप उत्पादन लागत में कमी आती है जबकि समाजिक आधारिक संरचना से मानव संसाधन की गुणवत्ता में सुधार आता है फलसरोप मनुश्य के कारेचमता में वृद्धी होती है तीसरा आर्थिक आधारिक सनरचना पर किये गये वैसे ध्वोतिक पुंजी में वृद्धी होती है जबकि समाजिक आधारिक सनरचना पर वैसे मानो पुंजी का नर्माण होता है अंतर के आधार पर हमने जाना कि आधारिक सनरचना और समाजिक सनरचना दोनों अपने आप में प्रितक प्रितक है अगर हम बात करें आधारिक सनरचना के महत्वकी की वास्तों में इनका क्या महत्वकियों हैوں यह जरूरी आईए इस पर एक नजर डाले तो सबसे पहले हम देखते हैं कि आधारिक सनरचना जो है वो पूरी की पूरी क्रिशी कारे का एक अभिन अंग है कृष्णी विकास में यह सहयोगी होती है चाहे हम बात करें कृष्णी चेत्र के विकास के लिए उन्नत बीजों की उर्वरकों की खाद की या बड़ी मशीनों की तो यह सारे जो कारे हैं वो कहीं न कहीं आधारिक सनुचना की क्रियाओं के फलस्वरूपी संब़ हो पाते हैं दूसरा अगर हम इस पर एक महत्वपर एक नजर डाले तो हम देखते हैं कि उद्योगों का जो विकास है वो भी आधारिक सनुचना के अंतरगतिक महत्वपोर्ट तत्व के रूप में शामिल किया जा सकता है उद्योगों के विकास के लिए परिवहन सुविधा मुहया करा या कच्चे माल की आपूर्टी कच्चे माल की उपलब्धता सुनिश्चित करना ये सारे जो कारे हैं आधारिक सनुचनाओं के अंतर गताते हैं तीसरे इसकि महत्वपोर्ट के हम बात करें तो हम यहां पर हम देखते हैं कि उत्पादन में वृद्धी का जो प्रयास है चा उत्पादन वृद्धी के लिए कच्चा माल उपलब्द कराना परिभान के सुविधा अश्रम के सुविधा उपलब्द कराना ये सारी की सारी जो चीजी होती है वास्तों में यही आधारिक सनरचना यानिक इंफरस्ट्रक्चर के माधियम से ही ये तै किया जाता है तो कहीं विकास की जो क्रियाएं हैं वह बहुत तीव रगती से आगे बढ़ेंगी और ये एक ऐसी दशा बनती है जब लोग निवेश करना चाहते हैं तो निवेश में भी व्रिद्धी का एक आधार आधारिक सरचना बनती है साथ में एक महतुपूर्ण बात यहां पर यह देखने अनिवायर आवशक्ता हो अरामदाया को यह विलासिता पूर्ण आवशक्ता हो सभी आवशक्ता हो को वो पूरा कर पाते हैं और अपने जीवन इस्तर को गुडवत्ता योगते अच्छा जीवन इस्तर वो प्राप्त कर पाते हैं लेकिन असा तभी संभो है जब उनके पास रोजगार के अवसर अच्छे हूं और रोजगार के अवसर को कहीं न कहीं हम इनी आधारिक सनुशनाओं से कनेक्ट करते हैं जोड़ कर देखते हैं जबकि उत्पादक्ता में व्रद्धी करने के लिए प्राकतिक सुनसादनों को समुची दोहन करने के लिए हम जब इस तरह क करते हैं तो कहीं न कहीं है इससे बेरोजगारी की समस्य भी दूर रोजगार के जो अवसर है वो लोगों को प्राप्त होती है इसी तरह एक विंदू यहां पर हम देखते हैं कि की आप और भी होती है बाजार बहुत अच्छा जब होता है ग्रोथ करता है तो उस कंडिशन म पूंजी की भी आवशक्ता होती है तो बहुत आसानी से वो पूर्टी हो जाती है चाहे वो रिन के माध्यम से हमने बहुत सारे अलग-अलग प्रकार भी देखे हैं कि कहां-कहां से एक उत्पादक जो होता है वो पूंजी की विवस्था करता है तो कहीं न कहीं ये भी एक अच्छे से संचालित हो रहा है सभी को रोजगार मिल रहा है उत्पादन अच्छे से हो रहा है इसका मतलब यह है कि बाजार में वस्थू की जो मांग है उसमें व्रिद्धी हो रही है लोगों के पास आया है रोजगार है तो जाहिर सी बात है वो वस्थू की मांग करेंग लोगों के आय के इस तर का बढ़ना उनकी क्रेशक्ती का बढ़ना ये सारी दशाएं ऐसी है जो ये बिताती है कि वास्तों में बाजार की जो दशा है वो काफी अच्छी है इनी आधारिक संरिचनाओं के अंतरगत हम बात करेंगे उर्जा और स्वास्त की उर्जा पावर शक्ती नाम से इस पस्ट है कि इसके आभाव में डेश का कोई भी कारे कोई भी विकास कारे शायद संभव नहीं हो पाएगा चाहे हम सिक्षा के छेतर में देखे चाहे स्वास्त के छेतर में देखे चाहे किसी भी घरेलो कारे के छेतर में भी जब हम देखते हैं तो हम ये पाते हैं कि उर्जा के बिना कोई भी कारे संभव नहीं है या सुचारू रूप से कोई भी कारे नहीं किया जा सकता है यहां पर हम देखते हैं कि किसी भी देश के विकास में जो उर्जा शक्ती है वो बहुत पहुत पूर्णबो में करनी भाती है जिस देश में उर्जा के पर्याप्त स्त्रोत नहीं है वो देश बहुत धीमी गती से विकास करता है और जहां पर उर्जा के पर्याप्त साधन है वहां का जो विकास का स्तर है वो बहुत तेजी से उपर उड़ता है उर्जा की अगर हम बात करें तो यहां पर देखते हैं कि हमने वेपार, उद्योग, वालेजी की बात कहीं, क्रिशी, उत्पादन की बात कहीं तो यह सारे छेत जो कहीं न कहीं उर्जा से ही जुड़े हुए है यानि इनका जो संचालन है वो उर्जा से ही हो पाता है तो अगर उर्जा की परयाप्त प्लब्धता है तो व्यपार व्यवसाय वाणिज उद्योग और कृश्री संबंदित सभी छेत्र बहुत अच्छे से फलते फुलते हैं और बहुत अच्छे से विकास करते हैं यहां पर हम देखें कि उर्जा का महत्व क्या है तो बहुत जादा इसके बारे में बताने की आवश्रक्ता नहीं है एक तो कुल मिलाकर सीधे सररश अब्दों में हम कह सकते हैं कि उर्जा किसी भी देश के आर्थिक विकास का आधार है जैसी कि हमने पहले भी देखा चाहे ओद्योगिक शेत्र हो कृशी चेत्र हो या घरेलू चेत्र सभी जगा आप अपने आसपास भी देख रहे हैं कि बिना उर्जा के कोई भी कारे संभव नहीं हो पाया है दूसरा अगर हम इसको जोड़के देखे सेवा चेत्रों से तो यहां पर हम उर्जा के प्रकार को दो भागों में बाड़ते हैं एक वेवसाइक उर्जा और दूसरा गैर वेवसाइक उर्जा जब हम बात करते हैं वेवसाइक उर्जा की तो यहां पर हम उन सभी उर्जा को शामिल करते हैं जिनके उप्योग के बदले में हमें एक निश् जैसे हम प्रयोग करते हैं पैट्रोल का डीजल का बजली का तो ये सभी वेबसाइक उर्जा के अंतरगत आते हैं और इनके उप्योग के बदले हमें एक निश्चित कीमत अदा करनी पड़ती है दूसरा बात करते हैं हम गैर वेबसाइक उर्जा की जिस से हमको ह然后 की उर्जा तो मिलती है लेकिन कहीं न कहीं उनका जो स्ट्रोथ है वो प्राकृतिक है उसके लिए हमको अलग से पैसे देने के ज़रूरत नहीं पड़ती इसके अंतरकत हम शामिल करते हैं प्राकरतिक संसाधान जिसमें लकडी आता है, कोईला आता है, गोबर गैस आता है और साथ ही साथ हम देखते हैं सबसे महतुपूर्ण जो आजकल हम प्रयोग कर रहे हैं सूरे का प्रकाश तो ये जो गैर वेबसाइक और वेबसाइक दोनों ही प्रकार के उज़ा हैं, दोनों अपने आप में काफी महतुपूर्ण हैं और दोनों ही आर्थिक विकास का अधार हैं बस बात ये है कि हम इनका किस प्रकार से सदुपयोग कर पाते हैं तो इसके साथ साथ हम उर्जा के परंपरागत स्रोतों पर एक नज़र डाले तो सबसे पहले हमको दिखाई देता है यहाँ पर कोईला कि अचे कोईलर देगा पर परेखाई आपरागत पर राले कोईला कि अगर हम बात करें आप सभी परिचित होंगे मानौ सभिता के प्रारंब से ही हम कोईले को एक इंधन के रूप में उज्जा के रूप में प्रयोग करते आ रहे हैं कोईले के बारे में अगर जाने तो इसकी महत्ता इतनी है इतना यह महत्तो पूर्ण है कि इसे काला ह दोना भी कहा जाता है कोईला ना केवल आर्थिक विकास के आधार के रूप में उद्योग व्यवसाय में प्रयोग किया जाता है बलकि घरेलू इंदन के रूप में भी अपनी एक मात्वण भूमिका निभाता है यहां अगर हम कोईले के उत्पादन उसके भंडारन की बात कर है तो कुछ आकड़ों पर आए एक नजर डाले भारत में विश्व के कुल कोईले भंडार का लगभग पॉइंट परसेंट पाया जाता है दूसरा हम देखते हैं कि विश्व में भारत का इसमें कोईले की उत्पादन में नवा इस्थान है एक महत्वण बात है कि नवीन सर के अनुसार भारत में लगभग 15,930 कोईले के भंडार है इनके उत्पादन पर हमें एक नजर डाले तो विशेश अग्यों के अनुसार इसमें से कुल 91 परसेंट जो है वो गैर कोकिंग है 7 परसेंट जो है वो मध्यम स्तर का है और 2 परसेंट जो है वो है बहुत अच्छे कॉलिटी का जो कोईला है वो पाया जाता है पूरे देश में कोईले के भंडारन पर एक नजर डाले तो हम देखते हैं कि जारखंड का भंडारन है 26 परसेंट ओडिसा का है 24 परसेंट छतिसगर 17 परसेंट के साथ थर्ट पोजिशन पर है वेस्ट पेंगॉल 11 परसेंट मध् 23 प्रतिशत भंडारन USA के पास है रसिया 15 परसेंट पर है ऑस्ट्रेलिया 14 परसेंट चाइना 13 परसेंट और इंडिया 10 परसेंट साथ में हम यहाँ पर देखते हैं कि भारत में कोईले का उत्पादन सरुप्रतम 1774 में रानी गंज में हुआ वहाँ पर इसकी खदाने प्राप्त की गई और उसके बाद उन्निस सो पचास इंकावन में कोईले का उत्पादन जो कि लगबग 328 लाख टन के करीब रहा और उसके बाद 1988 में 2070 लाख टन के करीब पहुँच गया आगे हम इस पर इक नज़र डाले तो यहां हम देखते हैं कि 2001 में यह लगबग 310 मिलियन टन के आसपास पहुँच गया वर्ष 2012-13 में यह लगबग 556.4 लाख टन के लगबग पहुँच गया और उसके बाद 2013-14 में 566.4 लाख टन के लगबग इसका उतपादन पहुच गया तो इन आकड़ों पर जब हम एक नज़र डालते हैं तो हम देखते हैं कि लगातार इसके उतपादक्ता में इसके प्राप्ती में व्रिद्धी होती गई लेकिन क्योंकि जनसंक्या भी बढ़ती गई इसका उप्योग भी बढ़ता गया चाहे वह अद्योगिक शेत्र हो चाहे वह घरेलू छेत्र हो सभी जगा एक इंधन के रूप में क्योंकि इसका प्रयोग किया जाता रहा तो उतपादक्ता में व्रिद्धी के बाद भी अभी तक हम उस स्थर को प्राप्त नहीं कर पाएं हैं जहां पर पूरी की पूरी इसकी उप्योगिता सुनश्रित की जा सकी है जहां हम यह मान सके कि जितनी कोईले की आवशक्ता थी उतना उतपादन हमने यहां पर प्राप्ति किया है तो इसके आधार पर हम यह कह सकते हैं कि अभी भी कोईले की जो कमी है वो बनी हुई है दूसरा एक जो प्रमपरागत स्त्रोत है उसे हम कह सकते हैं खनीज तेल और पैट्रोलियम बात अगर हम करें खनीज तेल पैट्रोलियम की तो ये बिल्कुल सही है कि कोईले की तरह ही खनीज तेल और पैट्रोलियम भी किसी भी देश के विकास का आधार है आप खुद भी देखते होंगे कि जितने भी कलकार खाने वेपार उद्योग हैं उन सभी में जिन बड़ी-बड़ी मशीनों का प्रयोग किया जाता है उसके लिए खनिज तेलों की जुरत पड़ती है और पैट्रोल की क्या उप्योगिता है चाहे हम अपने व्यक्तिकत जीव पर अगर हम एक नजर डाले तो हम देखते हैं कि देश में पैट्रोलियम के जो भंडार है वो लगबग 10.36 लाक वर्ग किलो मिटर में पाए जाते हैं यहां पर हम यह देखते हैं कि एक अनुमान के अनुसार भारत में कुल खनिज तेल भंडार जो है लगबग 13 करोड टन क हैं साथी साथ यहां पर हम देखते हैं कि यह जो भंडार है यह कहा कहा पाए जाते हैं तो यहां हम एक नजर डाले इस मैप में हम देख पा रहा है कि असम गुजरात खंभात अंकलेश्वर डिकबोई कच्छ की खाड़ी तमिलनानू आंधर प्रदेश उडिसा केरल बंगा कि खाड़ी बॉंबे आई तो यह ऐसे छेत्र हैं जहां पर खनिच तेल की जो उपलब्धता है भंडारन है वह संभव हो पाया है तो भारत में अगर हम इसकी उपलब्धता देखें तो हम देखते हैं कि भारत में तेल स्त्रोथ सर्वप्रतम 1866 में देखा गया और अगर इ इसकी हम बात करें तो यहां हम देखते हैं कि सर्वप्रतम 1868 में सबसे पहले असम से इसको निकाला गया और यह जब काम शुरू किया गया तो 1890 में बोर जील के निकट एक तेल का भंडारन पाया गया और यहां पर तेल निकालने का जो काम था वो असम ओयल कंपनी को सौप गया और उसके बाद धीरे धीरे जो तेल के भंडारन थे उनका पता चलता गया और उसकी प्राप्ति हमको होती गई और 1915 में बडरपूर से तेल निकालने का काम बर्मा आयल कंपनी ने शुरू किया तो इस प्रकार स्वतंतरता प्राप्ति के पहले और स्वतंतरता है उनका पता चलता गया और किस तरह से हम उसको प्लब्द करा पाए उसको हम निकाल पाए इसके लिए हमने बहुत सारे पुंजिगत संसादरों का प्रेयोग किया और अब तक लगभग 23,000 कुए खोदे जा चुके हैं आगे इनके अकड़ों पर हम एक नजर डाले तो हम द लाग टन हो गया और इसके बाद 1990-1990 में बढ़कर ये लगभग 330 लाग टन के करीब पहुंच गया आगे हम इसमें देखें तो 2000-2001 में 32.5 मिलियन टन 2012-13 में 389 लाग टन 2013-14 में 378 लाग टन थोड़ी सी कमी के साथ दर्ज किया गया लेकिन उसके साथ साथ काफी इसमें व्रिद्धी हुई और बात करें हम समुद्र से तेल निकालने की तो लगभग 1973 में हमने समुद्र से तेल निकालने का काम भी शुरू किया इतने भंडारन की बावजूद भी अगर हम देखें तो यहां पर हम पाते हैं कि अभी अभी केवल 70 प्रतिशत जो आप उड़ती है वो पूरी की जा सकी है बाकी जो जरूरत हमको पढ़ती है खनिश तेलों की पेट्रोलेम की उसके लिए हम बाहरी देशों पर निर्भर रहते हैं और वहा अगर बात करें पिछले तीन दश्कों की तो यहां पर प्राकृतिक गैस ने भी वैपार वाणिज्य उद्योग सभी छेत्रों में अपनी महत्रपोर्ण भूमी का अदा की है साथी साथ हमने देखा कि एक अनुमान के अनुसार देश में जो गैस के भंडार है वो लगबग पांच सो एक चालिस बिलियन क्योबिक मीटर है और गैस की जो प्राकृतिक गैसों से प्राप्त जो उर्जा है उनका विकास और विस्तार पिछले कुछ वर्षों में काफी देखने को मिला है साथ ही यहां पर हम देखते हैं कि वर्तमान में गैस पाराधारी जो सयंतर जो है वह स्थापित किये जा चुके हैं और यह जो सयंतर है वह राजस्थान कवास और रईया और उत्तर प्रदेश के आसपास के छेत्रों में स्थापित किये गये हैं नहीं इस प्रकार के जो गैस पराधारित विद्धुत सयंत्र की छमता है वो लगबग 7000 मेगावाट हो गई है बात करें अगर हम LPG के तो यहां पर हम देखते हैं कि LPG गैस को इंधन के रूप में उप्योग किया जा रहा है काफी लंबे समय से इससे हम सभी परिचित है उन्निस सो नब्बे इंक सब्सक्राइब लाइन फैलाने का कारे किया जा चुका है साथ ही प्राकृतिक गैस के अगर हम बात करें तो प्राकृतिक गैस का उत्पादन 2012-13 में लगबग 40.7 BCM और 2013-14 में लगबग 35.4 BCM के आसपास दर्ज किया गया इसी प्रकार जो हमारा उजा का अगला परंपराग स्त्रोथ है वो है विद्दूत तो विद्दूत इलेक्रिसिटी जिससे हम सभी परिचित है और इसका हमारे निजी जीवन में क्या महत्तु है इससे हम सभी परिचित है बात करें अगर हम उद्योग धंधो वाणी जिवेपार की तो हम सभी जानते हैं कि बिजली के बिना य देल यातायात के बात करें सभी जो चेतरे हैं वो पूरी तरीके से कहीं ना कहीं वो विद्दूत याने बिजली पर डिपेंड हो गए हैं तो बिजली की महत्ता को कहीं पे भी आ नकारा नहीं जा सकता यह हम सभी जानते हैं यहाँ पर हम देखते हैं कि भारत में जो बिजली का उत्पादन है वो सन 1900 से आरम हुआ और उसके साथ साथ सरुप्रथम करनाटक राज में शिव समुद्रम नामक इस्थान पर पहला जो पन बिजली घर है वो बनाया गया एक महतुपूर्ण बात यह है कि सन 1947 में इसकी जो उत्पादन शमता थी वो केवल 19 लाख किलो वार्ट थी जो कि सात्वी पंचवर्शी योजना के आसपास तक बढ़कर लगभग 633 लाख मेगावार्ट तक हो गई थी साथ ही भारत में विद्दुचक्ति के उभोग की अगर हम बात करें तो कुल उत्पादन का लगभग 57 प्रतिशत भाग जो है वो उद्योगों में उप्योग होता है 24 प्रतिशत जो भाग है वो कृष्री कारियों में याने कि सचाही सुविधाओं को प्रदान करने में उप्योग किया जाता है और शेश 15 प्रतिशत जो भाग बचता है 15 प्रतिशत के लगभग वो घरेलू कारियों में उसका उप्योग किया जाता है और इसके साथ हम देखते हैं कि विद्धुत का जो उत्पादन है वो वर्ष 2013-2014 तक पिछले वर्षों की पिछले जो कैलकुलेशन हमने की उसकी तुलना में लगबग 6.9% वरिद्धी हुई और वो बढ़कर लगबग 975 बिलियन यूनिट तक हो गया तो बिजली की छेत्र में भी हमने काफी तरक्की की इसे भी उर्जा का एक महत्पूर्ण परामप्रागत स्ट्रोत माना जाता है वैसे ही अगर हम बात करें जैव उर्जा की तो वर्तमान में जैव उर्जा को उर्जा का एक महत्पूर्ण साधन माना जाने लगा है वास्तों में पहले हमने जिन चीजों को कचड़ा समझा जिन चीजों को हमने अपसिस्ट समझा वही जो पदार्थ है उनसे ही उर्जा प्राप्त हो सकती है ये जब हमने जाना हमने उसके महत्व को समझा तो वहां पर जन्म हुआ जैव उर्जा का अब जबकि विग्यानिकों ने ये बात जान ली कि कितना महतुपूर्ण है जैव उर्जा और उर्जा के छेतर में ये कितना महतुपूर्ण इस्थान रखता है तो यहां से बायो गैस और सामुदाइक बायो गैस के बारे में लोगों ने जाना और साथी साथ जाना कि ये जो हुए सन 2000-2001 तक कुल 32 लाक बायो गैस प्लांट जो है वो देश में लगाये जा चुके थे इसका प्रभाव ये पड़ा कि इससे देश में लगभग प्रती वर्ष 49 लाक टन लकडी जो है उसकी बचत होने लगी क्योंकि जो ग्रामी छेत्र है जहां पर LPG की उपलब्दता सुनिश्चित नहीं हो पाई थी वहां के लोग घरेलू इंधन के रूप में मुखे रूप से लकडी का प्रयोग करते थे बायो गैस की उपलब्दता होने के बाद एक बहुत महत्पूर्ण सुधार यहां पर ये आया कि लगभग 49 लाक टन लकडी की बच बायो गैस प्लांट लगाकर जैवर्जा के प्लांट लगाकर इन सभी अपसिस्ट पदार्थों का जो उप्योग है वो खाद के रूप में उर्वरक के लिए और गैसों के लिए इनका उप्योग किया जाने लगा तो ये एक महत्पूर्ण बात दिखाई दी और इसके महत् सभग देश में 530 ऐसे सयंत्र बनाए जा चुके हैं जहां से इन अपसिस्ट पदार्थों का प्रयोग करते हुए इनका सदुप्योग किया जा सके गैस के रूप में खाद के रूप में उर्वरकों के रूप में तो हमने जाना कि उजा के परंपरागत स्त्रोत कौन-कौन स से हैं उनके क्या लाब हैं और देश ने इन स्त्रोतों को प्राप्त करने उनका उप्योग करने के छेत्र में कितनी प्रगति की है